नमस्कार मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाई न्यूज अगर बात करी जाए अदित्य ठाकरे की तो उन्होंने वरली सीट से चुनाव लड़ा था और अब ऐसे में जब शिवसेना जो है वो अदित्य ठाकरे से चिंच चुकी है शिंदे जो है वो उनी के ग हमने देखा कि विदान सबा के उप चुनाव है जिसमें बीजेपी को हार नसीब हुई और कॉंग्रेस को यहां पर जीत हासिल हुई थी हालाकि यह जीत जो है वो लगबग कहा जा रहा था कि 28 साल के बाद हुई है इससे पहले तक बीजेपी का यहां पर दबदबा हुआ कर अगर शिंदे को बहुमत नहीं मिलता तो ऐसे में कहीं ना कहीं ना सिर्फ शिंदे के लिए बलकि बीजेपी के लिए भी बड़ी मुश्किले होती यानि की खड़ी होती हुई नजर आ सकती है हमने यह भी देखा कि जो लोकसबा चुनाव से जुड़े हुए तमाम सर्वे उन सर्वे में यही कहा जा रहा था कि चौटे सीटे लगबक 48 प्रितिशत वोट जो है वो महाविकास अगारी गडबंदन को जा सकता है अगर NCP की बात करी जाए तो महराष्ट में उसका अस्तित्व काफी पहले का है और यह भी माना जा सकता है कि शर्थ पवार जो है वो और उतरना चाती है अर्विंद केजडी वाल ने जाकर उद्व ठाकरे से मुलाखात करी यानि कि कही न कहीं यह इशारा था कि तमाम राजनेतिक दल साथ आए अटलीस महाराष्टा में ताकि बीजेपी को जो है वो सत्ता से हटाए जा सके मराठी अगर समाज की बात करी जा तो क्या उद्व ठाकरे के साथ वो दिखाई देगा क्योंकि शिफसेना बहले ही चिन गई हो चुनाव चिन बहले ही चिन गया हो लेकिन जंता का जो प्यार है जंता का जो विश्वास है अगर वो उद्व ठाकरे के साथ रहता है अधित्य ठाकरे के साथ रहता है तो फिर कह शक्ति प्रदर्शंग जिस तरीके से CM शिंदे दिखाते हुए नजर आए उससे कहीं न कहीं यह माना जा सकता है कि जो बात अधित्र ठाकरे ने कहीं थी वह सथ साबित होती हुई नजर आ रही है आपको बता दे कि वरली उदव ठाकरे के बेटे वरली सीट से जो लड़े थे उदव ठाकरे के बेटे अधित्य ठाकरे का विदान सभा शेत्र है और सेक्रो बाइक के जरिये यहाँ पर CM शिंदे ने शक्ति प्रदर्शन किया और ये भी आपको बताते चले BJP और शिफ सेना की ये संयुक्त आशिरवाद यात्रा जो है वो तीन चरड़ों में मुंबई कि 6 लोग सभा सीटों में निकाली जाएगी BJP के नेता और कारकरता लोगों से मुलाकात करेंगे मंदिरों में जाकर दर्शन करेंगे 2024 का बड़ा चुनाव है और उसी को देखते हुए ये बड़ा कदम उठाया जा रहा है तो बड़ा सवाल यह है कि क्या लोग सभा चुना क्या लोग को वार कदम उठाया चुनाव।